क्या आपके मन में भी आने वाले नव वर्ष को जानने की प्रबल एक्षा है? क्या आप जानना चाहते हैं कि आखिर आने वाले नव वर्ष 2022 आपके जीवन के विभिन छेत्रों में कैसे परिणाम लेकर आ रहा है? क्या आप इस वर्ष कुछ निर्णय लेने के लिए दुविधा मैसूस कर रहे हैं क्या इस वर्ष आपका प्रेमी के साथ प्रेम विवा होगा क्या कारशेत्र पर आपकी तरक्की और आमदनी में वृत्थी होने के योग बनेंगे अगर आपके मन में भी इस तरह के प्रश्न उत्पन हो रहे हैं तो इन सब प्रश्नों के उत्तर के लिए आप इस वीडियो को पूरा आवश्य देखें मैं आशा करती हूँ आपके सभी प्रश्नों का उत्तर आपको वीडियो के अंद तक अवश्य मिल जाएगा नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल श्री गुरू चरण पर दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को अवश्च प्रेस कर लें जिससे आपको हमारी वीडियो सबसे पहले प्राप्थ हो मित्रों इस वीडियो में हम जानेंगे सिंग राशी के जातकों का वर्ष 2022 का संपूर राशी फल तो चलिए मित्रों अब जान लेते हैं आपका राशी फल सिंग राशी फल 2022 के अनुसार वर्ष 2022 सिंग राशी के जातकों के लिए मिश्रित परिणाम ला रहा है शुरुवाती महा जनवरी के महीने से अपरिल के मध्य तक आपकी राशी के सब्तम भाव में गुरु ब्रहस्पती का उपस्तित होना आपके आर्थिक जीवन में अनुकूलता देने के योग बनाएगा जिसके परिणाम स्वरूप यदि आपको पूर्व में किसी प्रकार से आर्थिक तंगी से दो चार होना पर रहा था तो आप उससे छुटकारा पा सकेंगे इसके साथ ही जन्वरी के अंतियानी 26 जन्वरी से मार्श तक मंगल देव आपकी राशी के छटे भाव यानी भाग भाव में उपस्तित होंगे खास तौर से इस दोरान आपकी संतान की खराब सेहत में सकरात्मक बदलाव आएंगे साथ ही मंगल की ये स्तिथी कारशेत्र पर भी आपको उत्तम फल देगी और आप वेतन वृध्धी करने में सफल रहेंगे हाला की वर्ष 2022 की भविशवाडी को देखे तो इस वर्ष के फरवरी और अपरिल की महीने में कई ग्रहों की होने वाली यूती और फेर बदल आपको थोड़ा सावधानी बरतने की ओर इशारा कर रहे हैं अपरिल में कुछ जातकों को कई अप्रकाशित घटनाओं से भी दो चार होना पड़ेगा वहीं बारा अपरिल को छाया ग्रह राहू मेंस राशी में गोचर करते हुए आपके नवम भाव को प्रभावित करेंगे जिससे सिंग राशी के जातकों की सेहत में गिरावटाएगी इसके अलावा अपरिल से अगस्त तक गुरू ब्रहस्पती का अपनी ही मीन राशी में प्रवेश करते हुए परिवर्तन वह अनिश्चित्ताओं के आठवे घर में मौजूद होना आपको जीवन में भाग का साथ देगा जिसके परिणाम स्वरूप सबसे अधिक माधिमिक सिक्षा ग्रहन कर रहे छातरों को आपार सफलता मिल सकेगी 22 अप्रल के बाद मेश राशी में राहो की उपस्तिथी आपको कारिस्थल पर अपने बौस वरिष्ट अधिकारियों और सहकर्मियों से अपने संबंद भैतर करने में मदद करेगी जिससे भविष में आप उनका सहयोग प्राप्त करते हुए अपनी पद्पतिष्ठा और वेतन में बढ़ोतरी कर सकेंगे वही यदि आप शादी जुदा हैं तो आपके सब्तम भाव के स्वामी शनी का आपके रोगों के छटे भाव में उपस्तित होना साल के शुरुवाती समय में आपके जीवन साथी को कुछ स्वास्त कष्ट देगा परन्तु अप्रेल से लेकर सितंबर महीने में गुरुदेव की गृपा से आप दोनों के रिष्टे में नया पन पुना लोट सकेगा जिससे नविवाहित जातक अपने दामपत्य जीवन में विस्तार करने का निर्नल ले सकेंगे इसके साथ ही कई योग दर्शा रहे हैं कि जून और अगस्त महा में आपको विशेश सावधानी बरतते हुए अपने वैवाहिक जीवन में ताल मेल बैठाने के लिए हर संभव प्रयास करने की भी आविशक्ता होगी इसके बाद दस अगस्त से ऑक्टुबर के बीच मंगल देव का व्रिशब राशी में होने वारा गोचर पुना आपके रिष्टे में मधुरता लेकर आएगा क्योंकि मंगल देव इस समय आपके प्रेम संबंधों के पंचम भाव को पुन रूप से दिष्टी करेंगे लव लाइफ 2022 को देखे तो इस वर्ष सिंग राशी के जातकों को अपने प्रेम जीवन में कई बड़े बदलावों से दो चार होना पड़ेगा क्योंकि जहां साल की शुरुवात में मंगल का आपके पंचम भाव में इस्तित होना आपके क्रोध में विधी का कारण बनेगा तो वहीं अप्रल से लेकर मई के बीच कई ग्रहों का फेर बदल इस बात को दरशा रहा है कि इस दोरान आपके रिष्टे में किसी तीसरे व्यक्ती का हस्त शेप काई समस्याओं और गलत फहमियों को जनम दे सकता है लखी रंग लाल और नारंगी लखी नमबर एक पांच नौ दस और बत्तीस मित्रों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर करें इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद जै श्री राम